ओम शांति। आज 19 अक्टूबर 2022 है। बाबा हमेशा मुरलियों में अपने अलग-अलग कर्तव्य हमें बताते हैं और उन कर्तव्यों के साथ में हमारा भी कर्तव्य जुड़ा हुआ है। जैसे बाबा मुक्तिदाता है, तो जब बाबा मुक्तिदाता बन के आते हैं तो हमको भी अपने बंधनों को तोड़कर पहले खुद मुक्त और उसके बाद अन्य आत्माओं को मुक्त बनाना है। इसी विषय पर आइए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. प्रकृति विजय का हार लेकर आप प्रकृति पति आत्माओं का आवाहन कर रही है। समय विजय का घंटा बजाने के लिए आप भविष्य राज्य अधिकारी आत्माओं को देख रहा है। भक्त आत्माएं वह दिन याद कर रही हैं कि कब हमारे पूज्य देव आत्माएं हमारे ऊपर प्रसन्न हो हमें मुक्ति का वरदान देंगी। दुखी आत्माएं पुकार रही हैं कि कब दुख हरता सुख करता आत्माएं प्रत्यक्ष होंगी। तो हे रहम दिल विश्व कल्याणकारी आत्माएं, अब इन्हों के इंतजार को समाप्त करो। आप मुक्त हो जाओ तो सर्व आत्माएं, प्रकृति, भक्त मुक्त हो जाएं। तो मुक्त बनो, मुक्ति का दान देने वाले मास्टर दाता बनो। मुक्तिदाता या मास्टर मुक्तिदाता, ये टाइटल सिर्फ इस समय ही हम सार्थक कर पाते हैं, क्योंकि यही वो समय है जब सारी आत्माएं कोई ना कोई प्रकार के बंध में हैं, जीवन बंध में है, अपने संस्कारों के बंधन में है, व्यर्थ के बंधन में है, हिसाब किताब के बंधन में है, अज्ञानता के बंधन में है, विकारों के बंधन में आदि आदि। हर आत्मा कोई ना कोई बंधन में जकड़ी हुई है। इसलिए इस समय मुक्तिदाता बनने के लिए हमें तीव्र गति से पुरुषार्थ करके अपने बंधनों को पहले समाप्त करना है। बाबा अक्सर कहते हैं कि हम आत्माएं इस बेहद की घड़ी के कांटे हैं। जब हम सुई के कांटे समय के समीप पहुंचेंगे, उसके साथ-साथ सर्व आत्माओं का कल्याण होगा। इसीलिए कहते हैं चढ़ती कला तेरे भाने सर्व का भला। तो जब हम आत्माओं का कल्याण होता है और हम अपने आप को सतयुगी राज्य पद के लिए तैयार करती हैं, तो प्रकृति भी पवित्र हो जाती है, समय भी समीपता को आ जाता है, भक्त आत्माओं की पुकार भी सार्थक होती है। उन्हें भी अपने इष्ट के द्वारा, यानी कि हम आत्माओं के द्वारा जो बाबा ने वर्षा उन्हें कभी दिया था पिछले कल्प में, वो मिलता है। और दुखी आत्माएं जो कि बेहिसाब हैं इस संसार के अंदर। हर आत्मा को तन का, मन का, धन का, जन का कोई ना कोई दुख है। उनके एक एक दुखों को अंत करने चलेंगे तो ये संभव नहीं है। इसलिए पुरानी दुनिया दुख की दुनिया का ही विनाश। इसलिए हम आत्माओं को अब अपने बंधनों को चेक करके प्रकृति जीत, स्वराज्य अधिकारी बनकर सबके लिए मुक्तिदाता बनना है। ओम शांति।